दोस्तों, Taarak Mehta ka ooltah chashmah show में होने वाली है दया भाभी की फाइनली छः सालों के बाद एंट्री और सभी तारक मेहता शो फैंस, सभी दया भाभी के फैंस बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है उनको एक बार फिर से तारक मेहता show में देखने के लिए। तो गाइस यहाँ पर दया भाभी की एंट्री से टीआरपी तो बढ़ने वाली है, शो को फ़ायदा तो होने वाला है, लेकिन उसके अलावा हमें क्या-क्या Changes show में देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों जेठालाल और दया के इतने सारे सीन्स होते थे, इतने सारे कॉमेडी सीन्स होते थे, रोमांटिक सीन्स होते थे, उसमें भी फनी एलिमेंट्स होते थे, तो बहुत इंटरेस्टिंग होता था जेठालाल और दया का एक साथ स्क्रीन पर आना। तो वो चीज़ एक बार फिर से हमें देखने को मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों गड़ा फैमिली पर ज़्यादा अटेंशन हो जाएगा। आपको याद होगा जब Taarak mehta ka ooltah chashmah के जो सबसे पुराने एपिसोड थे उनमें जो फोकस था ना वो गड़ा फैमिली पर रहता था, लेकिन जब से दया भाभी शो छोड़कर गई उसके बाद सारी गोकुलधाम सोसाइटी की दूसरी फैमिली पर भी बराबर का टेंशन चला गया था। लेकिन अगर दया भाभी फिर से वापस आती है तो कुछ टाइम के लिए गड़ा फैमिली के ऊपर ज़्यादा अटेंशन तो होने वाला है। उसके अलावा दोस्तों बहुत टाइम हो गया कि महिला मंडल पर कोई भी स्टोरी नहीं आई, मतलब कि महिला मंडल पर फोकस स्टोरी कोई भी नहीं आई। देखो सीन तो दिखा दिए जाते हैं कुछ कुछ बीच में महिला मंडल के, लेकिन उनके ऊपर कोई फोकस स्टोरी नहीं आई, तो वो भी हमें देखने को मिल सकती है। और हाँ दोस्तों, सबसे मेन जो अट्रैक्शन रहता था ना कि जब जेठालाल गोकुलधाम सोसाइटी कंपाउंड में आता था तो बालकनी से दया उसको बुलाती थी और उसकी मतलब बेइज्जती करके जाती थी वहाँ पर, खास करके बबीता जी के सामने। तो वो वाले सीन भी फिर से हमें देखने को मिलेंगे, तो एक बार फिर से वो सब देखना काफ़ी ज़्यादा दोस्तों इंटरेस्टिंग हो जाएगा। तो हाँ गाइस, ये कुछ Changes हैं जो मुझे ऐसा लगता है कि हमें दया की एंट्री के बाद देखने को मिलेंगे। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कि हमें और क्या-क्या देखने को मिल सकता है दया की एंट्री के बाद, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लो ताकि आने वाली इंटरेस्टिंग अपडेट आप मिस ना कर पाओ। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।